Hello friends, Axis Bank priority banking program के बैच थर्ड के लिए एप्लीकेशन ऑन हो चुकी है। ये कोर्स फ्रेंड आपको वन ईयर की है, जो कि एनआईआईटी यूनिवर्सिटी में होता है। आपको फ्रेंड यहाँ पर हंड्रेड परसेंट एश्योर्ड जॉब मिलती है एक्सिस बैंक में। आप में से बहुत लोग एक कमेंट करते हैं फ्रेंड क्या ये सेल्स जॉब है, तो आपको मैं बता दूं फ्रेंड इस कोर्स का नेम ही है in sales and relationship management. तो आप इस कोर्स का नेम से क्या समझते हैं? आप जब वेबसाइट पर जाएंगे, कोर्स का नेम पढ़ेंगे तो आपको साफ साफ वहाँ पर सेल्स एंड रिलेशनशिप मैनेजमेंट में आपको ये कोर्स करना होगा, आपकी पीजी प्रोग्राम होगी। तो डेफिनेटली ये साफ बात है, क्लियर कट है कि आपकी सेल्स प्रोफाइल जॉब यहाँ पर रहेगी, ठीक है। सो फ्रेंड बैच थ्री के लिए एप्लीकेशन ऑन हो चुकी है विथ लिमिटेड सीट्स है, यहाँ पर लिमिटेड स्लॉट्स है। जो भी इंटरेस्टेड रहेंगे वो अप्लाई कर सकते हैं। आपको जॉब मिलती है एक्सिस बैंक में डेप्यूटी मैनेजर के ग्रेड पर। बात करेंगे कि क्या प्रोग्राम है, कितना यहाँ पर फी लगता है, कौन कौन यहाँ पर एलिजिबल है। तो फ्रेंड फर्स्ट पॉइंट है assured job in sales and relationship management. Second point है आपकी यहाँ पर सैलरी स्टार्ट होती है फाइव लैक्स रुपीज़ की सीटीसी से। तो आप फाइव लैक्स रुपीज़ को ट्वेल्व से डिवाइड ना कर लीजिएगा, क्योंकि ये अट्रैक्टिव सैलरी है, आपको सैलरी यहाँ पर कम ही मिलेगा फाइव लैक्स रुपीज़ से। इन हैंड सैलरी की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि ये सैलरी स्ट्रक्चर में सीटीसी में सारे बेनिफिट सारे सब कुछ यहाँ पर वो जोड़ करके दिखाते हैं, बट आपको इन हैंड सैलरी कम आता है। ये फ्रेंड आपको पीजी डिप्लोमा कोर्स है फ्रॉम एनआईआईटी जो कि वन ईयर का है। इसमें आपको ट्रेनिंग के दौरान स्टाइपेंड एंड सैलरी भी मिलता है। बात करते हैं कि ट्रेनिंग कैसे होगी, right. So friend course start होने पर आपकी 6.5 मंथ की आपकी रेजिडेंशियल क्लासरूम ट्रेनिंग होती है, जहां पर इन्होंने स्टाइपेंड शो नहीं किया है, मतलब स्टाइपेंड आपको वहां पर नहीं मिलेगा। Then आपको थ्री मंथ की इंटर्नशिप होती है एक्सिस बैंक में, आपको यहाँ पर स्टाइपेंड मिलता है twelve thousand rupees per month. Then आपको टू पॉइंट फाइव मंथ की ऑन जॉब ट्रेनिंग होती है एक्सिस बैंक में, वहाँ पर आपको फुल सैलरी मिलता है। After completion of this course आपकी सैलरी की सीटीसी रहती है five lakhs rupees per annum. यहाँ पर फ्रेंड क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड अप्लाई करने के लिए fifty percent marks in tenth, twelfth and graduation. Age यहाँ पर फ्रेंड आपको अप्लाई करने के लिए ट्वेंटी प्लस होना चाहिए during the time of admission. So friend course की फी है आपको two lakhs twenty five thousand rupees and plus taxes. यहाँ पर आपको loan facility available Axis bank की तरफ से, या फिर आप सेल्फ फंडिंग भी कर सकते हैं। अगर आप सेलेक्ट हो जाएंगे then आपको इस कोर्स की फ़ी को पे करना होता है, then आप इस कोर्स को ज्वाइन कर पाएंगे। सो फ्रेंड अगर आप इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने के लिए axis PBRM के बैच थ्री में, तो आपको फ्रेंड एप्लीकेशन ऑन हो चुकी है। आपको अप्लाई करने की लिंक मिलेगी इंस्टाग्राम पर। आपको सबसे पहले अप्लाई करना होगा, एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल करेंगे फ्रेंड, then आपकी एग्जाम होगी, इंटरव्यू होगी। यहाँ पर फ्रेंड आपके एक ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट होता है, then आपकी एनआईआईटी इंटरव्यू लेगी एंड आपकी एक्सिस बैंक की इंटरव्यू लेगी। आपका फ्रेंड यहाँ पर दो इंटरव्यू, अगर आपको डाउट है कि आप क्लियर नहीं कर पाएंगे एग्जाम, तो हमने फ्रेंड pdf बनाकर रखा हुआ है एग्जाम क्वेश्चंस का, और आपको इंटरव्यू में कैसे प्रिपेयर कर कैसे आंसर दे, तो आपको फ्रेंड pdf की लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। आपको एग्जाम के सैंपल क्वेश्चंस हैं और इंटरव्यू के कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको इंटरव्यू में पूछे जाते हैं विद आंसर्स, राइट। तो आप उसे चेक कर सकते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अगर फ्रेंड आप इस एग्जाम में इंटरव्यू क्लियर कर लेंगे then आपको कोर्स फी पे करना होगा इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। एंड अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अप्लाई करने की लिंक मिलेगी इंस्टाग्राम पर। आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिए, आपको इंस्टाग्राम की लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ मुझे मैसेज कीजिए कि आपको axis PBRM में अप्लाई करने के लिए लिंक चाहिए, आपको वहाँ पर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Subscribe कीजिए and thank you for watching.